नमस्कार, मैं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है सत्ताईस जनवरी, दिन शनिवार। खबरों के बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna समेत इन जिलों के DM का हुआ तबादला। Bihar में मचे सियासी संग्राम के बीच सभी पार्टियों ने अपने अपने खेमे में बुलाई बैठक। Bihar में चौदह विभागों की झांकियों में इन विभागों का रहा बेहतर प्रदर्शन। साइबर ठगी के शिकार होने पर इस नंबर पर करें कॉल, आपके पैसे मिलेंगे वापस। भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट मैच में भारत ने इंग्लैंड पर कसा शिकंजा। अब चलिए बढ़ते हैं Bihar के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। भारतीय सेना में SSC Tech के पदों पर निकली भर्ती। वैसे युवा जो इंडियन नेवी में नौकरी करना चाहते हैं उनके लिए अच्छी खबर है। दरअसल शॉर्ट सर्विस कमीशन की तरफ से तिरसठवीं SSC Tech मेन और चौंतीसवीं SSC Tech विमेन कोर्सेज के लिए भारतीय सेना द्वारा नोटिफिकेशन जारी की गई है। यह भर्ती कुल तीन सौ इक्यासी पदों पर आई है। भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू है। वैसे उम्मीदवार जो इसमें शामिल होना चाहते हैं वे join Indian army dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 21 फरवरी 2024 है। यदि इस भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवारों ने किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से इंजीनियरिंग की डिग्री प्राप्त की हो। उम्मीदवारों की आयु सीमा 20 से 27 वर्ष के बीच होनी चाहिए। हालांकि आवेदन करने से पहले इसके नोटिफिकेशन को एक बार जरूर पढ़ लें। Patna समेत इन जिलों के DM का हुआ तबादला। Bihar में प्रशासनिक स्तर पर बड़े फेरबदल देखे गए हैं। दरअसल प्रदेश के कई जिलों में जिलाधिकारियों के फेरबदल की खबर सामने आई है, जिसमें Patna, Muzaffarpur, Bhagalpur, Gopalganj, lakhisarai जिले शामिल हैं। मिली जानकारी के अनुसार Bihar प्रशासनिक सेवा के 45 और भारतीय प्रशासनिक सेवा के 22 अधिकारियों का तबादला किया गया है। बता दें कि Patna के DM डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह को मुख्यालय सचिवालय के विशेष सचिव के पद पर पदस्थापित किया गया है। वहीं कारा एवं सुधार सेवा के महानिरीक्षक कपिल अशोक Patna के नए DM बनाए गए हैं। इनके अलावा Bihar राज्य खाद्य एवं असैनिक आपूर्ति निगम के मुख्य महाप्रबंधक रजनीकांत को lakhisarai का नया DM बनाया गया है। Gopalganj के नवल किशोर चौधरी अब Bhagalpur के DM बनाए गए हैं, तो वहीं Bhagalpur के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन अब Muzaffarpur के DM बनाए गए हैं। इनके अलावा मुख्यमंत्री के आप्त सचिव मोहम्मद मकसूद आलम Gopalganj के DM बनाए गए हैं। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे मैथिली ठाकुर के बारे में। मैथिली ठाकुर एक भारतीय गायिका है। वह मैथिली और भोजपुरी गाने गाती हैं, जिसमें छठ गीत और कजरी शामिल है। वह अन्य राज्यों से कई तरह के बॉलीवुड कवर और अन्य पारंपरिक लोकगीत भी गाती हैं। मैथिली की संगीत यात्रा 2011 में शुरू हुई थी, जब वह जी टीवी में प्रसारित होने वाले लिटिल चैम्प्स नामक एक रियलिटी शो में दिखाई दी थी। हालांकि वह पहले भी कई स्थानीय कार्यक्रमों में दिखाई दी थी, लेकिन इस रियलिटी शो के माध्यम से उन्हें पहचान मिली। चार साल बाद उन्होंने एक और reality show Indian Idol junior Sony TV पर प्रसारित शो में भाग लिया था। हालांकि इस शो में इनका शो केवल एक रनर अप तक ही रहा। Bihar सरकार ने भी Bihar की बेहद लोकप्रिय युवा लोक गायिका मैथिली ठाकुर को बड़ी जिम्मेदारी सौंपी है, जहां Bihar राज्य खादी ग्रामोद्योग बोर्ड ने उन्हें ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। मैथिली Bihar के खादी, हस्तशिल्प और हथकरघा प्रोडक्ट्स का प्रमोशन करती हैं।
मैथिली ठाकुर को संगीत नाटक अकेडमी के प्रतिष्ठित उस्ताद बिस्मिल्लाह खां युवा पुरस्कार के लिए भी चुना गया था। Bihar में मचे सियासी संग्राम के बीच सभी पार्टियों ने अपने अपने खेमे में बुलाई बैठक। Bihar में सियासत बदलने की हो रही चर्चा के बीच आज शाम Patna में बीजेपी ने बड़ी बैठक बुलाई है। यह बैठक आज शाम चार बजे बीजेपी प्रदेश कार्यालय में आयोजित होगी, जिसमें पार्टी के सभी विधायकों, एमएलसी, सांसद और कई पदाधिकारियों को आने का निर्देश दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार बैठक की कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारी अमित शाह और जेपी नड्डा ने प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी को सौंपी है। वहीं वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार ने भी अपने विधानमंडल की भी बैठक 28 जनवरी को बुलाई है, जहां पार्टी के सभी विधायक और एमएलसी मौजूद रहने वाले हैं। बीजेपी और जदयू के अलावे राजद और कांग्रेस भी विधायक दलों की बैठक आज करने वाले हैं। Bihar में चौदह विभागों की झांकियों में इन विभागों का रहा बेहतर प्रदर्शन। बीते दिन गणतंत्र दिवस के अवसर पर गांधी मैदान में राज्यपाल द्वारा झंडा फहराया गया। इस दौरान Bihar के चौदह विभागों की झांकियां देखने को मिली। सभी एक से बढ़कर एक थे, लेकिन इनमें नगर विकास एवं आवास विभाग को पहला पुरस्कार मिला है। वहीं इसमें दूसरे नंबर पर खेल प्राधिकरण ने अपनी अपनी जगह बनाई है और तीसरे नंबर पर विधि विभाग और कृषि विभाग की झांकियों ने अपनी जगह बनाई है। ऐसे में इन सर्वश्रेष्ठ झांकियों में चार विभागों को पुरस्कार दिया गया है। बता दें कि इस कार्यक्रम में Bihar से जिन चौदह विभागों की झांकियां निकली थी, उसमें विधि विभाग, महिला एवं बाल विकास निगम, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग, पर्यटन विभाग, जीविका विभाग, कला संस्कृति एवं युवा विभाग, पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग, Bihar शिक्षा परियोजना परिषद, पंचायती राज विभाग, जल संसाधन विभाग, श्रम संसाधन विभाग, खेल विभाग, नगर विकास एवं आवास विभाग और कृषि विभाग शामिल रहा। Bihar के फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी प्रतियोगिता का जारी हुआ थीम। प्रदेश में सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के अधीन Bihar संवाद समिति द्वारा फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। इस प्रतियोगिता को लेकर प्रथम सप्ताह के थीम को जारी कर दिया गया है। यह थीम है सुशासन के कार्यक्रम के अंतर्गत सात निश्चय योजना दो के तहत युवाओं के रोजगार के बढ़ते अवसर, जिसके तहत आपको Bihar सरकार द्वारा स्वास्थ्य, शिक्षा, पंचायती राज, Bihar पुलिस, जल संसाधन विभाग और अन्य विभागों में दिए गए रोजगार के नए अवसर से संबंधित वीडियो बनाकर या फोटो क्लिक करके आपको इस विभाग के आधिकारिक website E A D V T P R D dot Bihar dot G O V dot in जन भागीदारी पर अपलोड करना है। इसका लिंक I P R D Bihar पर दिया गया है। बता दें कि चल रहे इस प्रतियोगिता सप्ताह में यह थीम उनतीस जनवरी से लेकर दो फरवरी तक ही मान्य होंगे। इसे लेकर I P R D Bihar ने भी ट्विटर पर पोस्ट शेयर किया है। इस प्रतियोगिता से जुड़े अधिक जानकारी के लिए आप सोशल मीडिया एक्स पर I P R D Bihar पर जा सकते हैं। बक्सर जिला ब्रह्मेश्वर स्थान मंदिर के विकास कार्य का सीएम नीतीश करेंगे शिलान्यास। बक्सर जिला के अंतर्गत ब्रह्मेश्वर स्थान मंदिर के विकास कार्य में फेज एक के तहत उद्घाटन और फेज दो के तहत शिलान्यास कार्यक्रम माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा आज सुबह ग्यारह बजे किया जाने वाला है।
इस कार्यक्रम की अध्यक्षता तेजस्वी यादव करने वाले हैं। वहीं अन्य अतिथियों में इस दौरान केंद्रीय मंत्री अश्विनी कुमार चौबे, मंत्री आफाक आलम और विधायक शंभुनाथ यादव मौजूद रहेंगे। बता दें कि ब्रह्मेश्वर स्थान मंदिर हिंदू धर्म के महत्वपूर्ण धार्मिक स्थलों में से एक है। यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग शादी विवाह और अन्य कार्यक्रमों के लिए आते हैं। कई त्योहारों में भी यहाँ अच्छी भीड़ देखने को मिलती है। इसरो अंतरिक्ष यान आदित्य एल वन पर मैग्नेमीटर बूम को तैनात करने में हुआ सफल। आदित्य एल वन उपग्रह पर मैग्नेमीटर बूम सफलतापूर्वक तैनात हो चुका है। अभी अंतरिक्ष में कम तीव्रता वाले अंतर्ग्रहीय चुंबकीय क्षेत्र को मापने का काम करेगा। इसरो द्वारा इसे लेकर बताया गया है कि यह छह मीटर लंबे मैग्नेमीटर बूम को ग्यारह जनवरी को लैग्रेंज बिंदु एल वन पर हेली खगजा में तैनात किया गया है। इसे देखते हुए आदित्य एल वन लॉन्च के बाद से बूम एक सौ बत्तीस दिनों तक संग्रहित स्थिति में था। बता दें कि बूम में दो अत्याधुनिक उच्च सटीकता वाले फ्लेक्स गेट मैग्नोमीटर सेंसर लगे हैं, जो अंतरिक्ष में कम तीव्रता वाले अंतर्ग्रहीय चुंबकीय क्षेत्र को मापते हैं। Patna में जेपी सेतु के समानांतर एक और पुल का होगा निर्माण। Patna के दीघा में गंगा नदी पर वर्तमान में जेपी सेतु के समानांतर ही एक और सिक्स लेन पुल निर्माण करने की तैयारी चल रही है। यह पुल इससे एक सौ अस्सी मीटर पश्चिम में नया एक्स्ट्रा डोज केबल के साथ बनाया जाएगा। इस पुल के निर्माण को लेकर एसपी सिंगला द्वारा दो हज़ार दो सौ इक्कीस दशमलव चार सात करोड़ रुपए की लागत का प्रस्ताव दिया गया है। एसपी सिंगला के अलावा और भी कई कंपनियों ने इसके लिए बोली लगाई थी, लेकिन एसपी सिंगला का ही चयन हुआ क्यों, क्योंकि इसने कम लागत का प्रस्ताव रखा था। एसपी सिंगला को इस पुल निर्माण की जिम्मेदारी सौंप दी जाएगी। उसके बाद इस पुल का निर्माण कार्य अप्रैल महीने से शुरू कर दिया जाएगा। उसके बाद इस पुल पर आवागमन शुरू करने का लक्ष्य वर्ष दो हज़ार सत्ताईस तक रखा गया है। मीडिया में चली खबरों के मुताबिक यह पुल एन एच एक सौ उनचालीस डब्ल्यू Patna से बेतिया सड़क सहित बुद्ध सर्किट का हिस्सा है। यदि इस पुल का निर्माण होता है तो उत्तर और दक्षिण Bihar की कनेक्टिविटी पहले से बेहतर होगी। बता दें कि इस नए पुल के निर्माण को मंजूरी आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडल समिति ने दी थी। रणजी ट्रॉफी Bihar और केरल के बीच मुकाबले में श्रेयस गोपाल ने संभाली पारी। Patna के मोइनुल हक स्टेडियम में Bihar और केरल के बीच रणजी ट्रॉफी का मुकाबला खेला जा रहा है, जहां टॉस जीतकर Bihar ने पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया था। वहीं Bihar के गेंदबाज वीर प्रताप सिंह ने केरल के कप्तान रोहन कुन्नुमल को विपुल कृष्णा ने महज पांच रनों पर ही बोल्ड कर दिया। इसके बाद वीर प्रताप ने सचिन बेबी, विष्णु विनोद आनंद कृष्णन को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया, जिसके बाद केरल के महज चौंतीस रन पर ही चार विकेट गिर चुके थे। वहीं केरल की तरफ से श्रेयस गोपाल ने सोलह चौकों की मदद से अपने करियर का छठा शतक जड़कर पारी को संभाला। वहीं खराब रोशनी की वजह से पहले दिन का खेल जल्द ही रोक दिया गया, जहां केरल ने अड़सठ ओवर में नौ विकेट खोकर दो सौ तीन रन ही बना पाई। वहीं Bihar की तरफ से हिमांशु सिंह ने पचास रन देकर चार विकेट झटके, विपुल कृष्णा ने संतावन रन देकर दो विकेट अपने नाम की और वीर प्रताप सिंह ने छब्बीस रन देकर तीन विकेट लिए।
Bihar पर्यटन स्थल में आज हम बात करेंगे पावापुरी के बारे में। पावापुरी Bihar के Patna से लगभग 101 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह क्षेत्र जैन धर्म के साथ साथ विभिन्न तरह से मनोरंजन के लिए यहाँ आने वाले पर्यटकों के लिए भी एक खूबसूरत स्थान है। जैन लोगों के लिए पावापुरी का महत्व यहाँ के जल मंदिर के कारण है। यहाँ पर स्थित जल मंदिर में भगवान महावीर ने 500 ईसा पूर्व निर्वाण की प्राप्ति की थी, जिसके बाद उन्हें यहीं दफना दिया गया। इस कारण यह मंदिर सभी जैन भक्तों के लिए पूजा का स्थल है। यात्रा के लिहाज से देखा जाए तो nalanda, राजगीर तथा Bihar शरीफ जैसे शहर इस क्षेत्र के काफी निकट है। यहाँ पर पर्यटकों के लिए घूमने के लिए भी काफी अलग अलग स्थान है, जिनमें nalanda विश्वविद्यालय, घोड़ा कटोरा, नेचर और जू सफारी, ब्रह्मकुंड आदि शामिल है। पावापुरी में स्थित मंदिर के चारों तरफ झील में लाल रंग के कमल के फूल देखने को मिल जाएंगे, जो बेहद ही आकर्षक लगते हैं। यदि आप कहीं घूमने का प्लान बना रहे हैं तो यहाँ आ सकते हैं। बड़े स्तर पर पुलिस पदाधिकारियों का हुआ तबादला। इन दिनों Bihar पुलिस प्रशासन में बड़ी फेरबदल देखने को मिल रही है। एक बार फिर से बड़ी संख्या में पुलिस पदाधिकारियों के तबादले की खबर सामने आई है। यह तबादला ठीक लोकसभा चुनाव से पहले, जिसके तहत जमुई में 102 पुलिस पदाधिकारियों के तबादले कर दिए गए हैं। बता दें कि इस तबादले को लेकर चर्चा काफी पहले से देखने को चल रही मिल रही थी। इसे लेकर munger डीआईजी संजय कुमार द्वारा लेटर भी जारी किया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक जिन पुलिस पदाधिकारियों का तबादला किया गया है उन्हें munger, shiekhpura और lakhisarai जिले में भेजा गया है। साथ ही आने वाले 5 फरवरी तक जहां इनकी ड्यूटी लगी है वहां इन्हें योगदान देने की बात कही गई है। साइबर ठगी के शिकार होने पर इस नंबर पर करे कॉल, आपके पैसे मिलेंगे वापस। बढ़ते इंटरनेट की इस दुनिया में साइबर ठगी के मामले भी बढ़ते जा रहे हैं। अब आसानी से एक क्लिक में आप देश में बैठे किसी भी कोने से पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं, लेकिन आपकी एक गलती से आपके खाते से सारे पैसे साफ हो सकते हैं। ऐसे में साइबर अपराध से बचने के लिए आपको काफी सतर्क रहना जरूरी है। बेवजह के लिंक को क्लिक करने, ओटीपी शेयर करने का अप, या अपना फोन किसी अनजान के हाथ में देने से बचने की कोशिश करना चाहिए। लेकिन यदि किसी परिस्थिति में आप साइबर फ्रॉड के शिकार होते हैं तो ऐसे समय में गृह मंत्रालय आपके लिए एक हेल्पलाइन नंबर जारी करता है, जो आपको आपके पैसे लौटाने में मदद करेगा। यह नंबर एक नौ तीन शून्य है। इस नंबर पर आप अपने उसी मोबाइल नंबर से कॉल करें जिस नंबर से आपका बैंक खाता या यूपीआई आईडी चल रहा है। इस नंबर पर कॉल करने पर आपके साथ हुए ऑनलाइन फ्रॉड की जानकारी और घटना कब हुई है इसकी जानकारी देनी होगी। उसके बाद इन मामलों में एक्सपर्ट टीम अपने आगे की कार्रवाई करेगी और फिर साइबर ठग के बैंक खाते को सीज कर दिया जाएगा, जिससे वो पैसे निकालने में सफल नहीं हो पाएंगे और आपको आपके पैसे दे दिए जाएंगे। प्रदेश में शीतलहर को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी। Bihar में कोहरे और कपकपी का सितम बढ़ते ही जा रहा। इस कड़ाके की ठंड को लेकर Bihar में आने वाले तीन दिनों तक अलर्ट जारी किया गया है। फिलहाल ठंड से कोई राहत नहीं है, क्योंकि पश्चिमी हिमालय परिक्षेत्र में सक्रिय हो रहे पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव प्रदेश में पड़ता दिखाई दे रहा है। हालांकि प्रदेश के कई जिलों में हल्की धूप भी देखने को मिली। मौसम विभाग के अनुसार आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। प्रदेश के अधिकतर हिस्सों में मौसम को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। वहीं प्रदेश का अधिकतम तापमान 16 से 18 डिग्री रहने की संभावना है। वहीं न्यूनतम डिग्री 4 से 6 और 6 से 8 डिग्री रहने वाली है।
शार्क टैंक पहुंचे Bihar के लाल को मिली मदद। आजकल तो कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इंटरनेट की मदद से अपने जीवन में बड़े बदलाव किए हैं और जीवन को संवारा है। अभी हाल में इसका सबसे बड़ा उदाहरण रोड बेज बना है। दरअसल इसके फाउंडर Bihar से अपना संबंध रखने वाले दिलखुश कुमार हैं। इन्होंने यूट्यूब की मदद से कोडिंग सीखी, जिसके बाद इन्होंने रोड बेज नाम का एक ऐप बनाया। यह एक टैक्सी बेस्ड ऐप है जो उबर और ओला की तरह काम करता है। इस रोड बेज ऐप के जरिए ड्राइवर अपना रूट तय करते हैं। यदि पैसेंजर को उसी रूट पर जाना है तो वे उसी गाड़ी में बैठकर अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच सकते हैं। वहीं कंपनी की तरफ से लोग इस पैसेंजर के टच में होते हैं ताकि आपको अपने सेफ्टी को लेकर ज़्यादा सोचना ना पड़े। फिलहाल दिलखुश के इस कंपनी से केवल 20 टैक्सी ही जुड़े हैं और भी टैक्सी की संख्या बढ़ाने और कुछ आर्थिक मदद के लिए वे शार्क टैंक इंडिया में पहुंचे, जहां उन्हें रितेश अग्रवाल और नमिता थापर की तरफ से 50 लाख रुपए मिले। Bihar में बदलते सियासत की चर्चा के बीच पहली बार राजद और जदयू हुई आमने सामने। Bihar में सियासत के बदलाव को लेकर चर्चा जोरों पर है। अब इसी बीच थोड़ी बहुत उठापटक जदयू और राजद के बीच भी देखने को मिली। दरअसल Bihar में सियासी बदलाव को लेकर राजद की तरफ से पहली बार सख्त बयान सामने आया है। अपने इस बयान के दौरान राजद सांसद मनोज झा ने नीतीश कुमार को स्थिति स्पष्ट करने की सलाह दे डाली। इस वक्त मनोज झा ने पलटवार करते हुए कहा है कि हमारे नेता को कहा गया है कि वो कंफ्यूजन दूर करें। इसे लेकर उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार कभी कंफ्यूजन की राजनीति नहीं करते हैं। उन्होंने हमेशा फ्रंट फुट पर ही यानी सीधी राजनीति ही की है। जिनके मन में कंफ्यूजन हो वो जाने, हमारे मन में कोई कंफ्यूजन नहीं है। Patna पहुंचते ही सम्राट चौधरी ने दिए ये बयान। दिल्ली गए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी बीते शाम Patna वापस आए। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि दिल्ली में यह बैठक लोकसभा चुनाव को लेकर बुलाई गई थी। Bihar में चले सियासी हलचल को लेकर उन्होंने कहा कि हम लोगों के स्तर पर कोई बात नहीं है, बीजेपी लड़ती आई है और आगे भी लड़ेगी। वहीं सुशील मोदी द्वारा एक बार कहा गया था कि दरवाजा परमानेंट बंद नहीं होता, जरूरत पड़ने पर खुल भी जाएगा। इसे लेकर उन्होंने कहा कि जो बोले हैं उन्हीं से पूछिए। साथ ही उन्होंने बताया कि आज चार बजे बीजेपी की अहम बैठक है। हमारी बैठक लोकसभा चुनाव के अंतर्गत हो रही है। इस बैठक में लोकसभा प्रभारी, सांसद और विधायक मौजूद रहेंगे। जदयू के प्रदेश अध्यक्ष ने Bihar में महागठबंधन की सरकार को लेकर कही ये बात। जदयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा ने बीते दिन कार्यालय में झंडोत्तोलन किया। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए Bihar के गठबंधन को लेकर कहा कि भाजपा के लोग जो कहते कर रहे हैं उसमें कोई सच्चाई नहीं है। Bihar में गठबंधन अटूट है। वहीं जब रोहिणी आचार्य के ट्वीट को लेकर चल रहे विवाद पर उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि रोहिणी आचार्य राजद पार्टी की ना पदाधिकारी है ना पार्टी की प्रवक्ता है, तो फिर उनकी बात को लेकर हमें जवाब क्या देना है। हम उनकी बातों को गंभीरता से नहीं लेते। कोई नेता या प्रदेश अध्यक्ष कुछ बोलते हैं तब हम नोटिस करते हैं। वहीं Bihar में सीट शेयरिंग की बात करते हुए उन्होंने कहा कि Bihar में सीट बंटवारा को लेकर कांग्रेस को आत्ममंथन करना चाहिए। गठबंधन पूरी तरह से एकजुट है, लेकिन कांग्रेस पार्टी के लोगों को चाहिए कि वह आत्ममंथन करे। वह पहले समझे कि Bihar में उनकी स्थिति कैसी है और किस तरह से सीट बंटवारा होना चाहिए।
अपने कार्यक्रम को रद्द कर अचानक दिल्ली पहुंचे चिराग ने कही ये बात। अपने कार्यक्रम को रद्द कर अचानक से चिराग पासवान बीते दिन दिल्ली के लिए रवाना हुए, जिसके बाद Bihar में सियासी उलटफेर को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं। Patna से दिल्ली तक इसकी चर्चा देखने को मिल रही। सभी पार्टी अपने अपने खेमे में लगातार बैठकें कर रही हैं। वहीं चिराग पासवान से जब Bihar में गठबंधन की सरकार को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने इसे लेकर कहा कि उनकी पार्टी अगर मगर में बात नहीं करती है, उनकी नजर Bihar के सियासी घटनाक्रम पर बनी हुई है। वो लगातार बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व के संपर्क में है। जैसे ही स्थिति साफ होगी वे स्थिति अपनी स्पष्ट कर देंगे। ऐसे में Bihar के सियासत को लेकर क्या बदलाव आते हैं, इसे जानने के लिए इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी राजनीतिक पार्टी इन घटनाक्रम को लेकर स्पष्ट बयान नहीं दे रही है। Bihar में मुख्यमंत्री पद को लेकर मंत्री श्रवण कुमार ने कही ये बात। Bihar के CM nitish kumar को लेकर प्रदेश के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार का बयान सामने आया है। उन्होंने मुख्यमंत्री के पद की चर्चा करते हुए कहा कि 2025 तक nitish kumar ही सीएम रहेंगे। Bihar में मुख्यमंत्री पद की कोई वैकेंसी नहीं है। वहीं nitish kumar के परिवारवाद वाले बयान को लेकर उन्होंने कहा कि जननायक कर्पूरी ठाकुर को लेकर उनके संदर्भ में यह बयान दिया गया था। जब तक कर्पूरी ठाकुर जिंदा रहे तब तक उनके परिवार को कोई भी राजनीति में आने नहीं दिया गया। जब तक कर्पूरी ठाकुर जिंदा रहे तब तक अपने परिवार को कभी राजनीति में आने नहीं दिया और रामनाथ ठाकुर को भी उन्होंने सटने नहीं दिया। अब इसका तरह तरह से विश्लेषण किया जा रहा है, कयास लगाए जा रहे हैं। विद्वान और बुद्धिमान लोग इसका तरह तरह से अंदाजा लगाते रहते हैं। भारत और इंग्लैंड के बीच टेस्ट मैच में भारत ने इंग्लैंड पर कसा शिकंजा। भारत के गेंदबाजों ने पहली पारी में महज 246 रनों पर ही ढेर करने के बाद भारत के बल्लेबाजों ने इंग्लैंड के गेंदबाजों को चकमा देते हुए पहली पारी के दूसरे दिन 175 रनों की बढ़त बना ली है, जहां यशस्वी जायसवाल 80, केएल राहुल 86 रनों का योगदान दिया। वहीं रविंद्र जडेजा नाबाद 81 रन और अक्षर पटेल 35 रनों के साथ क्रीज पर टिके हुए हैं। दूसरे दिन के खेल खत्म होने तक भारत का स्कोर 421 रन पर 7 विकेट था। वहीं अब देखना दिलचस्प होगा कि भारत तीसरे दिन इंग्लैंड के खिलाफ कितने रनों की बढ़त ले पाते हैं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। 1948 में पहला टेप रिकॉर्डर बिका। 1988 में पहली बार हेलीकॉप्टर डाक सेवा का उद्घाटन किया गया था। 2008 में पश्चिम बंगाल के 13 जिलों में बर्ड फ्लू फैला था। 1922 में भारतीय हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता अजीत का जन्म हुआ था। 1907 में प्रसिद्ध साहित्यकार और पत्रकार पंडित सीताराम चतुर्वेदी का जन्म हुआ था। 1886 में टोक्यो जापान युद्ध अपराध न्यायाधिकरण में भारतीय न्यायाधीश राज राधा विनोद पाल का जन्म हुआ था। मुगल साम्राज्य के सम्राट हुमायूं का मृत्यु 1556 में हुई थी। 20वीं सदी में भारत के प्रमुख सितार वादकों में से एक निखिल बनर्जी जी का 1986 में निधन हुआ था। प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता श्री भारत भूषण जी का उन्नीस सौ बिरानवे में निधन हो गया था। भारत के आठवें राष्ट्रपति रहे श्री आर वेंकट रमन जी का 2009 में देहांत हो गया था। हिंदी भाषा के कथाकार, उपन्यासकार, पत्रकार तथा पटकथा लेखक श्री कमलेश्वर जी का 2007 में निधन हुआ था।
आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे लॉटरी को लेकर दावा किए जा रहे इस मैसेज के बारे में। सोशल मीडिया और इंटरनेट के इस जमाने में कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन ये सभी खबरें सही हो ये जरूरी नहीं है। कई फर्जी खबरें भी लोगों को साइबर फ्रॉड का शिकार बनाने या अन्य कई मंसूबों से सोशल मीडिया पर पोस्ट की जाती हैं। अब इसी कड़ी में एक और ऐसी ही खबर वायरल हो रही है जिसके तहत यह दावा किया जा रहा है कि उन्होंने लॉटरी सिस्टम जीती है। यह मैसेज उन्हें फोन कॉल, ईमेल या मैसेज के जरिए भेजा जा रहा है। इस खबर में जो मैसेज वायरल हो रहा है उसमें 25 लाख रुपए कौन बनेगा करोड़पति के तहत जीतने की बात की जा रही है। इसमें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रेफरेंस भी दिया गया है, जहां कहा जा रहा है कि इससे संबंधित किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। साथ ही इसमें पीएम मोदी और अमिताभ बच्चन की तस्वीर भी देखी गई। लेकिन आपको बता दें कि पीआईबी फैक्ट चेक ने इस लॉटरी को पूरी तरह से स्कैम बताया है। साथ ही पीआईबी द्वारा कहा गया है कि इसका भारत सरकार से कोई लेना देना नहीं है, इसलिए सलाह दी जाती है कि इस तरह के स्कैम से सावधान रहें। अगर क्यूआर कोड के इस्तेमाल से करते हैं ऑनलाइन पेमेंट तो भूल कर भी ना करें ये काम। आज के समय में अधिकतर लोग ऑनलाइन पेमेंट का इस्तेमाल करते हैं। ऐसे में अगर आप क्यूआर कोड की मदद से ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल आज के समय में क्यूआर कोड के जरिए भी ठगी के कई मामले सामने आते हैं। ऐसे में आपको कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना जरूरी होगा और भूल कर भी ये गलती नहीं करनी होगी। अगर आप किसी दुकानदार को पेमेंट करने के लिए क्यूआर कोड स्कैन कर रहे हैं तो पहले दुकानदार से सही क्यूआर कोड के बारे में पूछ लें। क्यूआर कोड स्कैन करने के बाद आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रही जानकारी को दुकानदार से चेक करवा लें। अगर दूर बैठे शख्स को पेमेंट के लिए क्यूआर कोड स्कैन कर रहे हैं तो पेमेंट के लिए दूसरे तरीके को ही चुनें। इसके साथ ही ऑनलाइन मिले किसी भी ऑफर के लालच में क्यूआर कोड के स्कैन को करने से बचें। चुनाव आयोग दे रहा मौका, घर बैठे इन लोगों को है वोट देने की छूट। लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग जोरों शोरों से तैयारी कर रहा है। चुनाव को लेकर लोगों को जागरूक करने का काम भी किया जा रहा और मतदान के महत्व को बताया जा रहा है। ऐसे में वोटिंग को लेकर कई ऐसे नियम हैं जिन्हें चुनाव आयोग मतदाताओं को बताता है और मतदाताओं को भी इसे फॉलो करना जरूरी होता है। लेकिन क्या आपको पता है कि चुनाव आयोग द्वारा लोगों को घर बैठे ही वोट डालने की सुविधा भी दी जाती है? दरअसल वैसे लोग जो काफी उम्र दराज हैं या जो पोलिंग बूथ पर नहीं पहुंच सकते, उन्हें चुनाव आयोग पोस्टल बैलेट की सुविधा देता है। इसके अलावा चुनाव आयोग दिव्यांगजनों को भी यह सुविधा देता है। इस लेकिन इसके लिए आपको सबसे पहले फॉर्म ट्वेल्व डी के लिए आवेदन करना होगा। फिर रिटर्निंग ऑफिसर आपको बैलेट पेपर जारी करेंगे और आपका वोट आपके पोलिंग बूथ तक पहुंच जाएगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, Bihar स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसको सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा जाएगा? Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Karpoori Thakur, option B Kanshi Ram, option C Dashrath Manjhi, option D इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर। हाल ही में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ द्वारा किस अभियान का उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है? ऑप्शन ए हमारा संविधान हमारा अधिकार, ऑप्शन बी हमारा देश हमारा अधिकार, ऑप्शन सी हमारा संविधान हमारा सम्मान, ऑप्शन डी हमारा देश हमारा संविधान। इसका सही उत्तर है हमारा संविधान हमारा सम्मान। हाल ही में किस तिथि को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए है बीस जनवरी, ऑप्शन बी है बाईस जनवरी, ऑप्शन सी है तेईस जनवरी, ऑप्शन डी है चौबीस जनवरी। इसका सही उत्तर है चौबीस जनवरी। kaimur बक्सर जिले में किस मिट्टी की अत्यधिक विस्तार देखने को मिलती है? ऑप्शन ए भांगर, ऑप्शन बी है दोमट, ऑप्शन सी है खादर, ऑप्शन डी है लैटेराइट। इसका सही उत्तर है भांगर। नवीन जलोढ़ मिट्टी Bihar के किस जिले में पाई जाती है? Option A Muzaffarpur, option B है पूर्णिया, ऑप्शन सी है दरभंगा, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है धनंजय कुमार, अनवर करीम खान, नुन्नू गोलू कुमार, उमेश ऋषिदेव, राजकिशोर महतो, धर्मवीर कुमार, सादुल्ला पालवी, विकास दास, पंकज कुमार दास, सुकुमार सिंह, अंजू कुमारी, सुशील कुमार महतो, रंजीत मिश्रा, मोहम्मद साकिर हुसैन, गोनर शर्मा, सूरज साहू, दिलीप कुमार सिंह, शोभानंद ठाकुर, अजमत अंसारी, मंजू देवी, अतीक खान। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Bihar में हो रहे सियासी उथल पुथल के बीच आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।